हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल Solution Point में। आज के वीडियो में हम टीईटी का फॉर्म भरने में जो समस्याएं आ रही हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बगल में बने हुए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी नए वीडियोस मैं अपलोड करूँ उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सर्वर जाम रहा, अभ्यर्थी अधर में फंसे, छठवें दिन भी समस्या ज्यों की त्यों बनी रही। फॉर्म भरे लेकिन आवेदन नहीं हुए हैं। उत्तर उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी UPTET 2018 के लिए ऑनलाइन आवेदन की समस्या ज्यों की त्यों है। लगातार छठवें दिन भी सर्वर दुरुस्त नहीं हो सका। हजारों अभ्यर्थी और उनके अभिभावक भोर से लेकर रात तक साइबर केंद्रों का चक्कर काटने को मजबूर है। वह अभ्यर्थी खासे परेशान हैं जिन्होंने ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरा है और परीक्षा शुल्क का पैसा भी कट गया है, लेकिन शुल्क की ना रसीद मिली है और ना आवेदन भरा जा सका है। बेसिक शिक्षा के परिषद स्कूलों में सत्तानवे हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती इम्तिहान से पहले ही बड़े विवाद में घिर गई है। सत्रह सितंबर से ऑनलाइन आवेदन शुरू हुआ, लेकिन पिछले छः दिन से सर्वर काम नहीं कर रहा है। प्रदेश के हर जिले में बड़ी संख्या में अभ्यर्थी परेशान हैं। पहले सर्वर धीमे कार्य कर रहा था, जिससे घंटों इंतजार के बाद जैसे तैसे आवेदन हो रहे थे, लेकिन शुक्रवार से ओटीपी वन टाइम पासवर्ड न आने की समस्या खड़ी हो गई है। असल में अभ्यर्थी को दो बार ओटीपी आती है, एक बार बैंक की ओर से शुल्क के लिए व दूसरी बार आवेदन सबमिट करने के लिए। कहा जा रहा है कि आवेदन न हो पाने की वजह से ओवरलोडिंग से सर्वर जाम होना है। टीईटी के लिए आवेदन का चार अक्टूबर तक समय निर्धारित है। अभ्यर्थी आवेदन के चक्कर में पढ़ाई भी नहीं कर पा रहे हैं, जबकि उन्हें आगे टीईटी व शिक्षक भर्ती के लिए दो परीक्षाएं देनी है। पहले से दबाव में है एनआईसी। प्रदेश के अधिकांश सरकारी विभागों का कार्य एनआईसी के जरिए होता है। वहां स्टाफ व सिस्टम अपग्रेडेशन की समस्या पहले से है। परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय में आवेदन व स्टेट रैंक आदि जानने के लिए अधिक हिट होने से कई बार सर्वर सही से कार्य न करने की समस्या आती रही है। टीईटी 2018 के लिए आवेदन इतनी बड़ी संख्या में होंगे, इसका अफसरों को अंदाज़ा नहीं हुआ, इसलिए प्रक्रिया धड़ाम हो गई। प्रतियोगी आवेदन न होने से गुस्से में है और एक अक्टूबर को परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय का घेराव करने का अल्टीमेटम दिया है। अभ्यर्थियों का कहना है कि पहले पहचान पत्र के मात्र तीन विकल्प देकर परेशान किया गया, अब सर्वर की समस्या खड़ी हो गई है। आज से आवेदन शुरू होने की उम्मीद है। परीक्षा नियामक प्राधिकारी सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी ने कहा है कि सिस्टम दुरुस्त करने को बाहर से टीम बुलाई गई है। शनिवार को मध्यरात्रि में सिस्टम बंद करके उसकी क्षमता बढ़ाने की तैयारी है। उम्मीद है कि रविवार सुबह से आवेदन व पंजीकरण की प्रक्रिया पटरी पर लौट आएगी। उन्होंने कहा कि अभी आवेदन की समय सीमा बढ़ाने का कोई प्रस्ताव नहीं भेजा है, क्योंकि चार अक्टूबर तक का समय शेष है। उस समय तक आवेदन पूरे नहीं होंगे तब शासन निर्णय लेगा।